दोस्तों यह प्याज की नर्सरी और इस नर्सरी से निकाले हमने यह पूंदे और यह देख सकते हो बहुत अच्छे पूंदे और बहुत अच्छा बीज था यह इसको लगाएंगे अब हम क्यारी में अब इसको लगाने जा रहे हैं उपर क्यारी बना रिखे हमने उन क्यारियों में और दोस्तो ये बागी सबजी चंचु राई मूली मेती दोस्तो ये प्याज लगा रहे हैं अपने खाने के लिए घर पे हम इस पर यूरिया और यूज नहीं करते हैं कि टासक दवा ने डालते हैं दोस्तो इस पर डालते हैं गोवर की खाद नीम के पत्तों से बनी भी कमपोस्टर खाद दोस्तों ये प्याज का पॉर्धा और ये सिंगल-सिंगल कर लेने ए तो दोस्तो वैसे तो ये गठरी बद्के आती है मेरे पास ये खुद की क्या रही है तो मैं ऐसी लगा रहा हूं दोस्तों प्याज लगाना है कम से कम छेंची की दूरी पर दोस्तों और उसके बाद अभी प्याज लगाने के बाद मैं पे पानी का फुरा लगा दूंगा तो तो ये प्याज बहुत अलगी हो जाएगी, मिट्टी अलगी हो जाएगी और दबेगी भी नहीं, प्याज होगी भी दोस्तों बड़ी जबरदस्त है, ये इसी तरह के से प्याज लगाऊंगा मैं इस पूरे खेत में